आज का लेक्षर नमबर 15 है मैथमेटिक्स क्लास है 10 और चैप्टर नमबर 3 लॉगर फिम्स का चैप्टर ही है एक्सरसाइज है 3.6 और सिंप्लिफाइग करना है विट है लॉगर फिम्स अब इसमें फिरिशन नमबर 6 है है इसको फिर्स पर लेंगे एक्स इक्वल टू 17.92 पावर है इसके उपर माइनस 1 अपॉन 9 इसको दुन दर लॉग लिखेंगे लॉग इधर भी लॉग इन है लॉग जब लॉग जब लिखेंगे तो यह पावर जो है लॉग से पहले आगए अब इसका हम करेक्टरिस्टिक देहीं है करेक्टरिस्टिक ज और फिर इसके बाहर इसका हम देखेंगे लॉग 17 के 9 में देखेंगे और 2 इसका जो चोटे नंबर है इसको कहते हैं डिफरेंस नंबर तो 17 यह आगे 17 17 के अब हमें देखना है 9 में अब आगे चलते जाएंगे यह 9 आगे 2 5 2 9 अब आगे जो है तिरिये तुम करेंगे 5 इन प्लस करके हम देखेंगे लिखने के बाद फिर हम इसको 9 से डिवाइड होगे हमारे पार जब भी लॉग हम लिकाने तो यहां फर माइनस में नंबर नहीं आना चाहिए माइनस में जब भी आ जाए तो यहां माइनस 0 है तो इसमें एड़ कर दें माइनस 1 प्लस 1 अब यह माइनस हो जाएगा तो यहां कि यह जो माइनस 1 है यह बार वन में चेंज आएगा यह बार वन इससे 0 की जगा लेंगे अपने रफसके एंटी लॉग निका लेंगे एंटी लॉग जब निकालेंगे तो 86 के 0 में देखेंगे और यह 7 जो है छोड़े नंबर जो डिफ्रेस न इससे अगला नंबर है 007 पर आगे इससे अगला है सेवन पर आगे है यह 30 यह इसमें प्लस करके दर लिख देखेंगे अब यह जो हमारे पास मिल्कीजा होता है इसका तरीका यह होता है कि करेक्टरिस्टिक में बन प्लस कर दो characteristic जो है इसका 0 है 0 में plus होगा characteristic इसका minus 1 है minus 1 में 1 plus होगा 0 का मतब इसका शुबूर में हम लगा देंगे decimal यह जवाब होगे इसका अब 7 में सवाल 7 में सवाल में हम first पहलेंगे x के बरादा है x के बरादा यह root के अंदर है यह square में है यह cube root है log लगा देंगे दोने तरफ ठीक है log लगाने के बाद फिर इसकी root की power होगे half लगा देंगे यह square रेजिट है cube root है cube लगा देंगे इसे फारूना जो लगी गा वो यह है यह दो value multiply हो रही है तो यह दोनो plus में आ जाएगी यह divide हो रही है अब इसका हम देखेंगे log tables है 43 के 1 में देखेंगे यह log table है वारे पस 43 यह आगे 43 इसके हम देखेंगे 1 में पिर आगे हम देखेंगे 5 इसकी सीज़ में आप देखेंगे difference number 5 के आगे 5 यह दोनो इसमें plus करके हम यहां लग दोगे यह प्लास करके हम देखेंगे इसका characteristic था characteristic मैं ने बताए हैं यह point से पहले है यह point को देखेंगे तो 10 की बाद 2 आजाएंगे characteristic यह दो हैं साइंटिफिक में तो इसने जीरो पावर है इसका भी decibel निधार होगा shift तो यह बनाएगी power 1 तो यह इनके characteristic आगए अब उसका हम देखते हैं अब यह 12 के हमें देखना है 0 में तो यह 12 आगए इसके 0 में आगएगा 0, 7 और यह होगए 9 के यहां लिख देगे हैं 0, 9, 7 पिर उसके बाद है 36 के हम 9 में रहेंगे तो 36 यह आगए तो यह आगए हम देखेंगे इसको 9 में इसको 9 यह आगए देखेंगे हम इसको 9 होगए यहां पर हमें गोने नम्बरों में देखा अब इनको आप प्लस कर देखें प्लस करके यहां देखें यह 9 में देखें इसको 8 में देखें कर देंगे हैं इसको त्री से दिवाइड करना इसके तू से रिवाइड करना इसको दोरफ वाली प्लस होगी अब इसका ईंती-लोग इता अटी-लोग जबढ़ में के बात के बांद पर इन ईंती-फाइव के दिखेंगे सो अगला नंबर है त्री में हम ने देखा एट नाइन और इसके बाद है सेवन पोर पिर आगे डिफरेंस में तू नहीं है तो तू में पोर आगे यह दोनों प्लस करके कहना लिए अब यह पॉइंट से पहले जो है वो जीरो है यह करेक्टर स्टिक में हम प्लस मन करते हैं तो एक डिजेट के बाद पॉइंट आगे यह बाकी तरी समाला जो बाकी है तो इसको की जाएगा और मुझे बताईएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कि जाएगे इसको लाइक करें शेयर करें पर दोस्तों को जरू बता है इसको सब्सक्राइब जरू की जिए अल्लाह करें लाइक